हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SM Technoguru में। मैं हूं Sunil Maurya. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Windows Laptop और मैक लैपटॉप के बारे में। दोस्तों इसमें जब भी कोई लैपटॉप खरीदने जाता है तो हमेशा उसको कन्फ्यूजन रहती है कि विंडोज़ वाला लैपटॉप खरीदें या फिर मैक ऑपरेटिंग वाला लैपटॉप खरीदें। तो इसमें बहुत सारी दिक्कत हैं और इसमें हम ये भी बताएंगे कि कौन से लैपटॉप में ज़्यादा फ़ायदा है और नुकसान है। तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। पहले तो ये समझ लेते हैं कि लैपटॉप ज़रूरत क्या होती है, लैपटॉप क्यों खरीदना चाहते हैं लोग। दोस्तों जब भी, भी अगर ऑफिस पे काम करते हैं तो ये सोचते हैं कि लैपटॉप ले लें तो हम घर से भी उस काम को कर सकें, या फिर आप यदि कोई नेटवर्किंग कंपनी में काम करते हैं तो उसके लिए अपना नेटवर्क का थोड़ा डिजाइनिंग करने के लिए उसके लिए लैपटॉप की ज़रूरत पड़ती है। या फिर अगर कोई स्टूडेंट है, स्टूडेंट अपना प्रोजेक्ट तैयार करता है फिर या फिर कोडिंग बनाने के लिए भी लैपटॉप ले सकता है, या फिर वेब डेवलपमेंट करता है तो उसके लिए भी लैपटॉप की ज़रूरत पड़ती है। और उन स्टूडेंट के लिए भी ज़रूरी होता है जो टेंथ पास हो जाते हैं या फिर ट्वेल्थ पास हो जाते हैं, तो वो सोचते हैं कि अब जो हायर एजुकेशन यानी कि ग्रेजुएशन करना है, ग्रेजुएशन का मैक्सिमम जो स्टडी होती है वो सेल्फ स्टडी से ही होती है, तो उन लोगों के लिए लैपटॉप लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं स्टडी के साथ साथ गेम भी खेलना पसंद करते हैं, तो ऐसे लोग अपने अकॉर्डिंग कि हमें कैसा काम करना है, कौन सा काम करना है और हमारे पास कितनी बजट है, उसके अकॉर्डिंग लैपटॉप खरीदना चाहते हैं। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात है कि प्राइस की, कितना हमारी बजट है और इस बजट में हमें कौन सा लैपटॉप मिलेगा। पहले तो हम बात करते हैं विंडोज़ की। दोस्तों विंडोज़ का जो भी लैपटॉप खरीदेंगे, अगर सबसे सस्ता भी खरीदेंगे तो वो लगभग पंद्रह हज़ार से स्टार्ट हो जाता है। ऊपर आप जितना पैसा लगाएंगे उसके अकॉर्डिंग वह विंडोज़ वाले लैपटॉप मिल जाएंगे। इसमें खास बात यह है कि जो भी नए लोग जो फर्स्ट टाइम लैपटॉप खरीदना चाहते हैं तो उनके लिए Windows Laptop बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि वो लोग नया नया सीखेंगे, नया नया सीखेंगे तो उसके लिए नए नए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी और बार बार वो हर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे, नहीं ये सॉफ्टवेयर अच्छा नहीं है वो सॉफ्टवेयर हम यूज करेंगे, तो उसमें हमेशा सॉफ्टवेयर डालते हैं, हटाते हैं, फिर क्रैक सॉफ्टवेयर भी यूज करते हैं। यानी कि विंडोज़ में लगभग सारे सॉफ्टवेयर आपको क्रैक पे मिल जाएंगे, यानी कि खरीदना नहीं पड़ेगा। वहीं पे अगर मैक लैपटॉप के बारे में बात करें, अगर मैक लैपटॉप खरीदेंगे तो कम से कम आपको साठ सत्तर हज़ार रुपये लगाना पड़ेगा, जो कि बजट के अकॉर्डिंग अगर आपका बीस हज़ार है उस बजट में मैक लैपटॉप आप खरीद नहीं सकते। नया अगर लैपटॉप अगर मैक का ले भी लेते हैं तो उसमें क्या होगा कि जब आपकी ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं हमें ये सॉफ्टवेयर चाहिए, अगर वो सॉफ्टवेयर अगर ख़रीद लेते हैं तो फिर समझ में आता है कि नहीं ये सॉफ्टवेयर अच्छा नहीं है, ये वाला सॉफ्टवेयर ले लें, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि आपके जेब से ज़्यादा पैसा खर्च होने वाला है। तो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई भी अगर सॉफ्टवेयर यूज करते हैं तो वो क्रैक सॉफ्टवेयर नहीं यूज कर पाएंगे। हमेशा कोई भी अगर सॉफ्टवेयर यूज करना है तो वो खरीदना ही पड़ेगा। ऐसी कुछ साइटें हैं जिनसे आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन सारे सॉफ्टवेयर इसमें क्रैक वर्जन पे या फिर कहें तो फ्री वर् में नहीं मिलते हैं। यानी कि 80% जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए या मैक लैपटॉप के लिए आपको परचेज करना ही पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि प्राइस की, विंडोज़ के जो भी लैपटॉप होंगे वो बहुत ही सस्ते प्राइस में यह लैपटॉप मिल जाएंगे। वहीं पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप के लिए ज़्यादा पैसा लगाना पड़ेगा। दोस्तों परफॉर्मेंस की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप आगे निकल जाएगा, क्योंकि इसका जो स्पीड होती है बहुत ही अच्छा होता है। और वहीं पे अगर विंडोज़ वाले लैपटॉप होते हैं उनकी स्पीड कम होती है। मैक लैपटॉप अगर यूज कर लेते हैं उसके बाद अगर यहाँ पे विंडोज़ वाले लैपटॉप पे आते हैं तो यहाँ पर स्पीड के मामले में इन दोनों लैपटॉपों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा। अब बात आती है गेमिंग के मामले में, तो गेमिंग के मामले में दोनों लैपटॉप बेस्ट रहेंगे। अगर विंडोज़ वाले जो भी लैपटॉप आएंगे अगर उनमें गेमिंग वाले Windows Laptop लेते हैं तो परफॉर्मेंस अच्छी आएगी, लेकिन अगर मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप लेते हैं तो उसमें गेमिंग की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी रहेगी। लेकिन यहाँ पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में लैग की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, क्योंकि रुक रुक के चलना थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। वहीं पर अगर विंडोज़ वाले लैपटॉप लेते हैं, गेमिंग लैपटॉप लेते हैं, तो लैग की बीमारी या लैग का जो प्रॉब्लम आता है वो यहाँ पे नहीं आएगी। तो अगर कहें तो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप से विंडोज़ वाले लैपटॉप, जो विंडोज़ के गेमिंग लैपटॉप आते हैं वो अच्छे रहेंगे। अब बात आती है लॉन्ग टर्म के लिए। कोई भी व्यक्ति अगर लैपटॉप खरीदता है तो वैसे तो लॉन्ग टर्म के लिए ही खरीदता है, लेकिन अगर लाइफ किसकी ज़्यादा दिनों तक है तो वहाँ पे अगर विंडोज़ वाले कोई भी लैपटॉप खरीद लेते हैं तो मैक्सिमम अगर स्टार्टिंग में तो उनकी सभी की स्पीड परफेक्ट होती है, जितनी उनकी स्पीड दी गई होती है उतना स्पीड आपको मिलता है। लेकिन लगभग अगर एक साल या डेढ़ साल के बाद आपको अपने लैपटॉप की स्पीड कम होती नज़र आएगी। उसको कितना भी फॉर्मेट कर लें या फिर उसमें दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लें, तब भी भी उस लैपटॉप विंडोज़ वाले लैपटॉप की स्पीड आपको स्लो नज़र आएगी। यानी कि दो साल तीन साल के बाद अब आपको ऐसा लगने लगेगा कि हमें अब लैपटॉप चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन वहीं पे मैक ऑपरेटिंग वाले लैपटॉप को लेंगे तो उनका जो परफॉर्मेंस होता है जो स्टार्टिंग में रहे वही तीन साल, दो साल या फिर कहें तो चार साल के बाद भी वही परफॉर्मेंस हम मिलती रहेगी। यानी कि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप ज़्यादा दिनों तक या फिर कहें तो एप्पल वाले लैपटॉप बहुत ही ज़्यादा दिन तक इसकी परफॉर्मेंस वही सेम रहती है जो स्टार्टिंग में खरीदते हैं। तो यहाँ पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप ज़्यादा दिनों तक आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर विंडोज़ वाले जो भी लैपटॉप हैं अगर उसमें ज़्यादा प्राइस का भी ले लेते हैं तो उनकी परफॉर्मेंस दो साल, तीन साल या ढाई साल के बाद परफॉर्मेंस में कमी आ ही जाती है। लेकिन वहीं पे एप्पल के जो भी लैपटॉप है उनकी परफॉर्मेंस हमेशा बनी रहती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे मेन बात ये है या इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपका बजट कितना आपके या कितना प्राइस का आप लैपटॉप खरीदना चाहते हैं। यदि आपका बजट जो है पचास हज़ार से नीचे है तो आप Windows Laptop ही खरीदें। ऐसा ना सोचें कि हम कुछ पैसा मिलाकर और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम ले लें। तो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम खरीदने के तो खरीद लेंगे, लेकिन उसमें जो यूज होने वाले सॉफ्टवेयर होंगे उसको भी आपको बाद में खरीदना पड़ेगा। यानी कि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में बार-बार आपको पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों आई होप आप सभी को मैक और विंडोज़ वाले लैपटॉप में अंतर समझ में आ गया होगा। तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप कौन सा लैपटॉप यूज करते हैं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।